हेलो दोस्तो और आप देख रहे हैं स्टाडी जीक एजूकेशन इस चैनल पर गुवर्मेंट जब की लेटेस्ट अपडेट मिलती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तो यहां पर मैं बता दूँ आपको कि बिहार पूलिस फॉरेस्ट गाट के लिए आपकी वेकेंसी आयू थी एक जनवरी से फॉर्म भराना इस्टार्ट हो गया था इसका देखिए जो ऑनलाइन फॉर्म भरा रहा है इसका अंतिमती थी यह निकि लास्ट डेट 31 जनवरी 2019 है तो जिन लोगे ने फॉर्म नहीं भरा है फॉर्म को जल्दी अपलाई कर दें क्योंकि लास्ट डेट हो चुका है डेट बढ़ाया नहीं जाएगा इसमें आपकी पूरी परकिरिया चैन परकिरिया के बारे में हम बात करेंगे फूल सिलेबस क्या है और किसके लिए कितन आरक्षण इसमें दिया जाएगा और कितना पर्शंट आपको लाना इसमें जरूरी है कितना पर्शंट मार्क्स लाएंगे तो आपकी सेलेक्शन इसमें पकी हो जाएगी तो दोस्तों यहां पर मैं बता दूँ आपको कि देखिए यहां से आप जाके पूरा परकिरिया दे तेज साल दिया गया है और OBC के लिए 25 साल दिया गया है और ACST के लिए candidate के लिए यहाँ पर 28 साल दिया गया qualification आपकी ब्रहवी पास जो भी कर चुके हैं जितने भी लोग हैं ब्रहवी पास कर चुके हैं वो अपलाई कर सकते हैं इसमें higher education के लिए हो सभी लोग इसमें अपलाई कर सकते हैं लेकिन उनकी age ज्यादा नहीं होनी चाहिए अपने category में तो लोग अपलाई कर सकते हैं देखिए यहाँ पर दो विभाग में भरती है एक तो परियावरोन विभाग में भरती है बन जलवाईम परिवरतन विभाग में यह भरती आई हो है यह आपकी गास्ट के लिए हैं मेल और फिमेल दोनों लोग अपलाई कर सकते हैं यह फॉरेश्ट गाड की भरती है मेल के लिए हैं पे मैं बता दूँ आपको जितने भी सीट हैं उसमें से मेल और फिमेल के लिए सीट में बता दूँ कि यहां पे 35% महिलाओं के लिए आरक्षित सीट किया गया है तो 35% आरक्षित रहेगा महिलाओं के लिए इसमें पोस्ट कितने हैं इसमें पदों की सक्ख्या देखे इसमें 902 इसमें पद दिये हुए आनि पोस्ट वेकेंसी है इस इसमें से 35% महिलाओं के लिए अरक्षन रहेगा तो चलिए यहां से देखिए यहां से जाके हम पूरा सिल्यवस यहां से देख सकते हैं यहां से नोटिफिकेशन देख सकते हैं और यहां से जाके अपलाई कर सकते हैं यहां से जाके इस लिंक से अपलाई कर सकते हैं रेजिस् description box में Link रहेगा वहां से भी आप चाकर इसको देख सकते हैं कि चलिए advertisement के आपकी चैन पर्किरिया क्या रहे गी इसमें ठीक है तो चैन पर्किरिया के लिए हम यहांऽे advertisement में जाएगे यहाns से जाके पूरा हम chain पर्किरिया के बयरे में हम देखेंगे तो चैन पर के लिएम हम तीन चीजे देखेंगे पहला चीज इसमें देखेंगे किया किया सब्जेक्ट आपके कोश्चन पुछे जाएंगे कितने कोश्चन पुछे जाएंगे और दूसरा देखेंगे किसमें आपकी इसमें चिकित सक जाच क्या किया जाएगा आपकी चकित सक्जाच होगी या नहीं होगी और इसमें निगेटिंग मार्किंग रहेगी नहीं रहेगी यह सारी चीजे हम देखेंगे देखें दोस्तों यहाँ पे आपका पहला चरौन होगा पहले चरौन में आपकी अब्जेक्टिव टाइप कोश्चन पुछे जाएंगे और आपके मैट्रिकुलेशन के लेबल के कोश्चन पुछे जाएंगे इसमें हिंदी पुछा जाएगा समान्य विग्यान से कोश्चन रहेगा कुछ संखिया पैदारित प्रस्टन रहेंगे मैट से 10 वी कलास थे ठीक है ये सारी चीज़े हम देखते हैं दो घंडे का पेपर होगा जिसमें से एक कोश्चन यदि आप सही करते हैं तो आपको चार नंबर इसमें दिया जाएगा अधी आपको एक कोश्चन गलत करते हैं तो आपका एक नंबर इसमें से काट लिया जाएगा देखिए चार डिविजन में इसको बटा गया है पहला भाग इसमें जो 30 कोश्चन रहेंगे उसमें से आपको राष्ट्रिय और अंतराष्ट्रिय महतो समय समाईकी से घटना से करेंट अफेर्स पुछे जाएंगे उसके भारतिय इतिहास से कोश्चन पुछे जाएंगे उसके भारतिय अंतराष्ट्रिय अंदोलन से पुछे जाएंगे भारतिय राष्ट्रिय अंदोलन से पुछे जाएंगे भुगोल से पुछे जाएंगे और भारतिय राज तंत्र, सासन और आर्थिक यानि कि civic history से question पुछे जाएंगे आपके polity से पुछे जाएंगे question यानि कि यहां पर देखिए समाजिक विकास से question पुछे जाएंगे इस संबंदित question आपसे पुछे जाएंगे और यहाँ पे दूसरा जो भाग इसमें दिया हुआ है दूसरे भाग में 25 कोश्चन पूछे जाएंगे दसवी कलास से कोश्चन पूछे जाएंगे यहाँ पे संख्यायन पे अधारित कोश्चन होंगे संख्यायन पे अधारित और आकडों से आकडों का निर्वाचन से कोश्चन आएंगे यहाँ पे आकडों की परियाप्तता से कोश्चन संबन्दित ये सारी प्रोशन रहेंगे इसके बाद जो भाग चार रहेगा हिंदी से पुछा जाएंगे इसके सिलेबस की बात कर लेते हैं कि कहां से सब सारी चीज़े ये तो पूरा एक नोट्स के अनुशार ये दिया हुआ है यहां पर दिया हुआ है कि यह 30 प्रोशन पुछे जाएंगे राष्ट्री और राष्ट्री ये महतो से तो यह पूरी इसके डिटेल्स हम देखेंगे पूरा सिल्यबस के बारे में देखेंगे उससे पहले हम देख लेते हैं और सारी चैन परिक्रिया जो आपकी है लिखित एक्जाम जो ये कराई जाएगी इसके बाद आपके यहां पे जो लोग लिखित परिक्षा में पास हो जाएंगे उनकी यहां पे सारी जाच के लिए बुलाए जाएगा और सारी परिक्रिया होगी लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दू कि लिखित परिक्षा में कितना नंबर लाना आपको ज़रूरी है देखें यहां पे समान निबर के लिए 40% अंग लाना है निकि 100 में से 40 नंबर लाना आपको कटप पार करने के लिए ज़रूरी है यह कटप पार करने के लिए ज़रूरी है यदि आप जितना ही ज़्यादा नंबर लाते हैं लाएंगे तभी आपका सेलेक्षन इसमें पका माना जाएगा अंक के अधार पे इसमें और जाती कोटी के अधार पे इसमें सेलेक्शन लिया जाएगा ना कि आपके चिकित्सा के अनुसार इसमें यानि कि आपके सरीरिक छामता और जांच के अनुसार लिया जाएगा इसमें आपकी अंक के अनुसार इसमें आपका सलेक्शन होगा और देखे पिछड़ा बर्ग में आपके 36.5% इसमें अंक लाना जरूरी है कटप पार करने के लिए और देखे अतियंत पिछड़ा बर्ग के लिए यहाँ पे दिया हुआ 34% अंसुचित जाती अंसुचित जन जाती और पिछड़ा बर्ग के महिलाओं दिव्यांगों के लिए यहाँ पे 32% निर्धारित किया गया है लिखित परिक्षा में अंक इसके बाद देखे यहाँ पे सारीरिक जामता जो इस कटप को पार कर जाएगा उनको सारीरिक दक्षिता में बुलाया जाएगा यादि जो लोग इसको नहीं पार करते हैं उनको नहीं बुलाया जाएगा देखिए जो चैन पर के लिए आपकी होगी उसमें दो गुना यानि की 902 पोश्ट के लिए आपकी भरती है इसमें दो गुने यानि की अनुपात में आपको बुलाया जाएगा यानि की MEGA SUCHY तेयार किया जाएगी MEGA SUCHY जो होगी यहाँ पर देखी और कोठी के अधार पे तेयार किया जाएगा MEGA SUCHY इसके बाद आपकी पूरा सत्यापन किया जाएगा DOCUMENT VERIFICATION किया जाएगा इसके बाद आपकी चैन परकिरिया कर ली जाएगी तो चलिए syllabus देख लेते हैं पूरा syllabus के details, full syllabus क्या-क्या है इसमें यहां से चलिए देख लेते हैं पूरा आपका चैन पर किरिया में क्या-क्या syllabus जैसे देखिए यहां पे दिया हुगा है यहां पे देखिए भाग पहले में 30 question आएंगे जो 120 marks के रहेंगे अंतराष्ट्रिये महत्तो पे यहां पे देखिए चार प्रोष्ण पूछे जाएंगे चोई 24 नमर के रहेंगे एक प्रोष्ण चार माक्स कराएगा यहां पे देखिए भारतिये इतिहास और भारतिये राष्ट्रिये अंदोलों से जो question पूछे जाएंगे यहां बिहार से आपका question रहेगा बिहार की भुगुल रहेगी और यहां पर भारत और भीशो का प्रकृति से question आएगा और समाजी को मार्तिक भुगुल से 6 question पुछे जाएगे ठीक है इसके बाद हमें देखी यहां बात करते हैं आपके भारतिये राज तंत्र और सासन यानि कि सम्भिधान आपकी सम्भिधान से कोश्चन रहेंगे रणनितिक प्रणाली पंचायती राज से कोश्चन आएंगे लोक निरित्य से कोश्चन इसब अधिकारिक संबंदिक मुद्द से कोश्चन पूछे जाएंगे जो 6 प्रणा पूछे जाएंगे और देखें यहां पे आर्थी क्यों समाजिक विकास से पूछा जाएगा जो कोश्चन सतत विकास गरीब और समावेश जनसंख्या समाजिक छेत्र से कोश्चन जो पूछे जाएंगे छे कोश्चन पूछे जाएंगे इसमें आपको जो यहां भाग जो आपका दूसरा रहेगा यहां भाग दूर रहेगा जो पूछे जाएंगे 25 पूछे जाएंगे सो माक्स के अधार भूत जो जनसंख्या से तालिका होता है आंकटट से संबंदीत कि प्रशन रहेंगे जो आपके यहाँ पर 15 प्रशन पुछे जाएंगे और तार्किकी त wellness से कोर्षण जो पूछे जाएंगे यहाँ पर 27 मत प्रशन रहेंगे वह आपके 5 प्रक पूछे जाएंगे इसके बाद समान्य मासिक 16 से 5 प्रशन पूछे जाएंगे यानि कि आपके रिजनी से कोश्चन जो 5 पूछे जाएंगे वो 20 माक्स के यहाँ पे रहेंगे तिसरा भाग यहाँ पे देख लिजिए आप 25 कोश्चन सो माक्स समानने बिज्ञान से आपके 20 प्रशन रहेंगे समानने बिज्ञान इनके साइन से 20 प्रशन रहेंगे परियाबरन परिष्टिति की जय विवेतायम जलवाई परिवर्तन ये समुद्दों पे जो कोश्चन आएंगे आपके 5 प्रशन आएंगे इसके बाद जो भाग चार रहेगा भाग चार में यहाँ पे देख लिजिए हिंदी कोश्चन पुछे जाएंगे और हिंदी में आपकी हिंदी भासा के बिचार से कोश्चन रहेंगे आपके यहाँ पे गद्ध और यहाँ पे सब्द भंडार हिंदी बियाकरण से कोश्चन पुछे जाएंगे ठीक है तो यह सारी पूरा आपकी syllabus रही और यहां पे English में भी दिया हुआ है जो लोग English में देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं इसका description box में link रहेगा वहां से आप जाके पूरा details देख सकते हैं तो वीडियो देखने के लिए धन्यबाद दोस्तों जो लोग अभी apply नहीं किये हैं वो लोग जल्दी से जाके apply कर दें क्योंकि date बढ़ने वाला नहीं है 31 जनवरी तक ही last date रहेगा आज हो गए आपका 28 जनवरी तो मैं यह expect करता हूँ कि आप लोग 100 like जरूर करेंगे वीडियो पे like जरूर करें इससे हमारा मनोबल बढ़ेगा और पता भी चलेगा कि लोग वीडियो को पसंद करते हैं